Hello everyone, welcome to Logical Education. I am Raksha Raghuvanshi और इस लेक्चर में हम maitri setu के बारे में डिस्कस करेंगे। maitri setu एक ब्रिज है जो कि कनेक्ट करेगा Tripura को Bangladesh से। इसका इनॉग्रेशन कल नाइन्थ ऑफ मार्च को PM Modi जी करेंगे। इसके बारे में हम यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। NHIDCL क्या है यहाँ पे ये पढ़ेंगे हम, ICP क्या है और LPAI ये क्या है, इनका वर्क क्या है, फंक्शंस क्या है, ये सभी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो ये न्यूज़ क्या है उसके बारे में जान लेते हैं। तो PM Modi कल इनॉग्रेट करने वाले हैं maitri setu को। ये ब्रिज है between India and Bangladesh. कब करेंगे? नाइन्थ ऑफ मार्च को वाया वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। आज मैं जब वीडियो बना रही हूँ तो ये एट्थ ऑफ मार्च है, कल नाइन्थ ऑफ मार्च को ये इसको इनॉग्रेट करने वाले हैं। ठीक है, इसके साथ साथ ये इनॉग्रेट करेंगे and lay the foundation stone of other infrastructure project in Tripura on the occasion. इसके अलावा और भी कुछ इनॉग्रेट करेंगे ICP। ठीक है, इसके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे इसी वीडियो के लास्ट में। ठीक है, पहले इस सेतु के बारे में पढ़ लेते हैं। अबाउट the सेतु अगर हम बात करें तो ये जो ब्रिज है वो बन रहा है रे, river feni पर, feni river पर। ये देखिए, ये आपको ब्लू से जो दिख रही है ये feni river है। ये feni river कहाँ पे है? Bangladesh और Tripura के बीच में। कहाँ पे है? Bangladesh और Tripura के बीच में। ये जो ब्रिज है वो feni river पर बनेगा, जो कहाँ पे है? Indian boundary in the state of Tripura and Bangladesh. Tripura जो इंडिया का ही स्टेट है और Bangladesh के बीच में क्या है? ये feni river है, जो कि बाउंड्री है इंडिया और Bangladesh की। ठीक है, और बोल सकते हो आप इंडिया और Tripura की। ठीक है, नेक्स्ट ये जो ब्रिज है वो 1.9 किलोमीटर लंबा है। कितना? 1.9 किलोमीटर लॉन्ग है ये ब्रिज, जो कि कनेक्ट करेगा सबरूम को रामगढ़ से। इंडिया में Tripura की सबरूम, इंडिया में Tripura के सबरूम से Bangladesh के रामगढ़ तक ये ब्रिज जाएगा। कहाँ से? रामगढ़ तक जाएगा। कहाँ से? सबरूम से। अब ये मैप समझने से पहले आपको मैं एक मैप दिखाती हूँ। ये देखिए, ये है हमारा इंडिया, ठीक है, ये है Bangladesh, और इसको थोड़ा सा जूम करें अगर हम तो ये Bangladesh के पास में है Tripura. ठीक है, india bangladesh Tripura. अगर हमें Tripura में कोई चीज़ पहुंचानी है तो अगर हम बाय रोड पहुंचाएं तो हमें इतना रास्ता कवर करना पड़ता है। ठीक है, ये है इंडिया का पोर्ट कोलकाता और ये है चट्टोग्राम। इस पोर्ट से भी हम कोई चीज़ यहाँ पे पहुँचा सकते हैं। ठीक है, यहाँ से कोलकाता पोर्ट से चट्टोग्राम, ये किसका है? Bangladesh का है। और यहाँ से फिर Tripura पहुँचाई जा सकती है चीज़।
अब कुछ भी आपको सामान Tripura पहुंचाना है उसके लिए आपको यहाँ से चट्टोग्राम से पहुंचा सकते हैं, क्योंकि ये वाला रास्ता बहुत ज़्यादा लॉन्ग हो गया ना और रूट भी उतना सही नहीं है, ठीक है। तो अब ये है चट्टोग्राम, थोड़ा सा और अंदर जाते हैं तो हमें यहाँ पे Tripura और Bangladesh के बीच में बॉर्डर दिखती है। यही बॉर्डर जो है ये feni river पर, ये देखिए ये feni river दिख रही है आपको, ये feni river है, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा और जूम करते हैं तो feni river के पास में ये सबरूम आपको दिखाई दे रहा होगा, ये क्या है, सबरूम, ठीक है। और सबरूम के पास में ही हम थोड़ा सा और जूम करें तो ये रामगढ़ दिख रहा है। ये जो ब्रिज है ये सबरूम से रामगढ़ को कनेक्ट करेगा। ये देखिए ये river दिख रही है feni river, ठीक है, सबरूम से रामगढ़ को ये ब्रिज कनेक्ट करेगा, ठीक है। अब इसके फ़ायदे क्या है इसको देख लेते हैं। ओके, देखिए अब यहाँ पे ये जो ब्रिज है उसका फ़ायदा ये है कि रामगढ़ के लिए पहले अगर आपको जाना होता था, मतलब आपको सबरूम जाना होता था पहले, तो आप कहाँ जाते थे, चट्टोग्राम से, मतलब कि कोई भी सामान अगर हमें भेजना है तो चट्टोग्राम तक हमने भेज दिया, ठीक है, इस पोर्ट पर पहुंचा दिया, और यहाँ से 168 किलोमीटर की डिस्टेंस कवर करके ये सबरूम तक पहुंचता था हमारे Tripura में, ठीक है, इस तरह से डिस्टेंस कवर करके ऐसे जाता था। अब सबरूम से रामगढ़ तक, यहाँ पे रामगढ़ है सबरूम के पास में, जैसे मैंने आपको बताया था, ये ब्रिज बना दिया तो रामगढ़ यहाँ हो गया। अब इस मैप में आपको रामगढ़ दिखाई दे रहा है, तो यहाँ से चट्टोग्राम तक आप कोई चीज़ पहुँचा सकते हैं और रामगढ़ से सबरूम तक चला गया। इसका मतलब जो डिस्टेंस है वो हमारी 168 की जगह 104 हो गई आपकी, ठीक है। यहाँ से अगर रामगढ़ की आप डिस्टेंस की बात करें तो 97.4 किलोमीटर है, तो टोटल आपकी कितनी हो जाएगी, 104 किलोमीटर हो जाएगी, ठीक है। 90 किलोमीटर का ये ब्रिज है। अब ये फ़ायदा हो गया हमें इस ब्रिज को बनाने से। अब बात करते हैं इस ब्रिज के बारे में और ज़्यादा कुछ। तो इसका नेम जो है वो maitri setu रखा गया है। ये किस लिए रखा गया है, क्योंकि एक तरह से हम सिंबलाइज करना चाहते हैं हमारे कंट्रीज़ के बीच में जो रिलेशन है वो बहुत फ्रेंडली है, ये बताने के लिए। तो बायलैटरल और फ्रेंडली रिलेशंस हैं बोथ कंट्रीज़ के बीच में, इसलिए इसका नेम क्या रखा गया है, Maitri Setu. Okay, the construction of the bridge was done by, इसका जो कंस्ट्रक्शन है वो किसने किया है, National Highways and Infrastructure Development Corporation. किसने, NHIDCL, ठीक है, National Highways N H I Infrastructure D Development C Corporation और L for Limited, National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited. इसने क्या किया, इसका ब्रिज का कंस्ट्रक्शन किया है, ठीक है। इस ब्रिज को बनाने में जो टोटल कॉस्ट आई है वो आई है 133 करोड़। कितनी, 133 करोड़, ठीक है। अब NHIDCL के बारे में जान लेते हैं। ये क्या है, ये कंपनी है किसकी, Ministry of Road Transport and Highways की, मतलब कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ही कंपनी है, fully owned by Government of India. इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, न्यू दिल्ली में है। ये इसका लोगो है, ठीक है, National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited, ठीक है, ये कंपनी है।
देखिए building infrastructure building the nation, ये इसकी टैगलाइन है। अब इसका वर्क क्या है? कंपनी, ये जो कंपनी है ये प्रमोट करती है, सर्वे करती है, एस्टेब्लिश करती है, डिज़ाइन करती है, बिल्ड करती है, ऑपरेट, मेंटेन और upgrade the national highways and strategic roads including the interconnecting roads in parts. देखिए मतलब कि ये रोड को कनेक्ट करती है, मेंटेन करती है, ऑपरेट करती है, बल्कि मतलब बनाती है रोड्स को, स्टैब्लिश करती है, डिज़ाइन करती है, मतलब पूरा का पूरा रोड बनाने का काम इनका है, ठीक है, NHIDCL। Okay, अब और इसके बारे में क्या जानते हैं? अदर इंपॉर्टेंट रिसेंट प्रोजेक्ट्स जो NHIDCL के हैं उसके बारे में पढ़ लेते हैं। ये अभी के रिसेंट प्रोजेक्ट हैं। 17.47 किलोमीटर लॉन्ग एक रोड बनाया है इन्होंने असम और अरुणाचल प्रदेश के बीच में। इसका नाम क्या है? दोईमुख हरमुती, दोईमुख हरमुती रोड, ठीक है। कहाँ कहाँ पे है? असम और अरुणाचल प्रदेश के बीच में। 1.66 किलोमीटर, इनकी आपको डिस्टेंस पता होनी चाहिए, 1.66 किलोमीटर ये है। ये कहाँ पे? असम और मेघालय के बीच में रोड बना है। टूरा मनकाचर, टूरा मनकाचर रोड जो है वो असम और मेघालय के बीच में है, ठीक है। ये दो रोड बनाए हैं, दोईमुख हरमुती और टूरा मनकाचर, ठीक है, ये दो रोड है। अब इसके बारे में ये जो ब्रिज बनाया था हमने उसकी सिग्निफिकेंस के बारे में जान लेते हैं। ये तो हमने NHIDCL के बारे में पढ़ लिया। अब जो हमने ब्रिज बनाया है maitri setu, उसके बारे में पढ़ते हैं। ये इंक्रीज करेगा trade and people to people movement in between two countries. जो दो कंट्री हैं बांग्लादेश और इंडिया, इनके बीच में लोगों का जाना आना भी इजीली हो पाएगा और ट्रेड को भी बढ़ाएगा ये, ठीक है। Tripura will become the gateway of north east. जो त्रिपुरा है वो गेटवे बनेगा नॉर्थ ईस्ट के लिए। क्यों बनेगा? With the having access of Chittagong port in Bangladesh. अभी मैंने आपको chittagong port बताया था बांग्लादेश का, वहाँ से रामगढ़ तक हम सामान पहुँचा सकते हैं, ठीक है, कोलकाता पोर्ट से chittagong port तक। देखिए फिर से मैं बता देती हूँ आपको, ये देखिए यहाँ पे अगर हम इसको थोड़ा सा कम करें तो हमें यहाँ दिख जाएगा, ये है आपका चिटग्राम पोर्ट और यहाँ पे कोलकाता पोर्ट। तो यहाँ से सामान पहुँच जाएगा चिटग्राम पोर्ट पे, फिर चिटग्राम पोर्ट से आप कहाँ पे पहुँचा देंगे? रामगढ़ पर पहुँचा देंगे, ठीक है। और वहाँ से कहाँ पहुँच जाएगा? ये ये जो ब्रिज है उसका यूज़ किया जा सकता है, ठीक है। ये नेक्स्ट देखते हैं, this port is located at the distance of 80 kilometres from Sabroom. Sabroom से 80 किलोमीटर की डिस्टेंस है इसकी, ये ब्रिज की, ठीक है। ओके, सबरूम से, सबरूम के बाहर है, सबरूम से 80 किलोमीटर डिस्टेंस पर है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं other infrastructure project in Tripura. और क्या चीज़ करने वाले हैं? तो मैंने बताया था फाउंडेशन स्टोन सेटअप करेंगे मोदी जी कल ही। किस चीज़ का? IntegratedCheckPost का, ICP, ठीक है, ICP का सबरूम में IntegratedCheckPost. ये चेक पोस्ट क्या करेगा, किस चीज़ लिए हेल्प करेगा हमारा? जैसे कि टोल होता है ना, उसी तरह से होता है IntegratedCheckPost, ये दो कंट्रीज़ के बीच में। तो ये हेल्प करेगा seamless movement of goods and passengers. कोई सामान मंगाना है बांग्लादेश से इंडिया में या इंडिया से एक्सपोर्ट करना है तो उसमें ये हेल्प करेगा, ठीक है। अब it will also provide new market opportunities for the products of north east states. ये नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स जो हैं उनके प्रोडक्ट्स के लिए नई मार्केट अपॉर्चुनिटीज़ भी प्रोवाइड करेगा, ठीक है। बांग्लादेश में, मतलब कि नॉर्थ ईस्ट में जो भी प्रोडक्ट्स बन रहे हैं वो बांग्लादेश में भी ले जाए जा सकते हैं, ठीक है, इनको एक्सपोर्ट किया जा सकता है इस जो आईसीपी है उसकी मदद से। आईसीपी गुड्स एंड सर्विसेज आप उधर पहुंचा सकते हो, एक्सपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब ये बिल्कुल टोल की तरह वर्क करता है। The project will be undertaken by Land Ports Authority of India. ये जो प्रोजेक्ट है ये किसके अंडर रहेगा? Land Ports Authority of India, LPAI। This project project has been estimated cost 232 crore. इसकी कॉस्ट कितनी आएगी? 232 करोड़ एस्टिमेटेड कॉस्ट है, ठीक है। अभी ऐसी कॉस्ट कितनी आएगी? 232 करोड़। ओके, 133 किसकी थी? जो ब्रिज था उसकी। ओके, अब बात करते हैं LandPortsAuthorityOfIndia के बारे में, LPAI, जिसके अंडर आईसीपी है, ठीक है, जिसके अंदर ये आपका IntegratedCheckPost है वो बनेगा। ओके, अब ये आईसीपी जो है, सॉरी LPAI जो है वो एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, स्टैब्लिश की गई है under Land Ports Authority of India Act 2010, इसके अंदर इसको स्टैब्लिश किया गया है, ठीक है। It provides safe, secure, systematic facilities for movement of cargo as well as passengers at its ICPs along the international borders, ठीक है। इंडिया की इंटरनेशनल जो बॉर्डर्स हैं उनके बीच में अगर सेफ, सिक्योर और सिस्टमेटिक फैसिलिटी से मूवमेंट कराना है, ठीक है, सामान का और पैसेंजर्स का, तो उसके लिए क्या है, ये एक बॉडी है, ये कराती है, ठीक है, ये प्रोवाइड करती है। Committee of secretaries in 2003 recommended, committee ने रिकमेंड किया कि हमारे जो इंडिया के मेजर एंट्री पॉइंट्स हैं ऑन इंडियन लैंड बॉर्डर्स, उन पे क्या होना चाहिए, आईसीपी होना चाहिए, ठीक है। ये इन्होंने सजेस्ट किया आईसीपी होना चाहिए। कहाँ पर? इसी कमेटी ने सजेस्ट किया कि इंडिया के जो मेजर एंट्री पॉइंट्स हैं लैंड बॉर्डर पे, उन पर क्या होना चाहिए, आईसीपी होना चाहिए, ठीक है। आईसीपी क्या करता है, all the regulatory agencies like immigration, custom, border security, इन सभी का with support facilities in a single complex to serve as a single window. मतलब ये सारी की सारी फैसिलिटी के लिए आपको अलग अलग जगह पे नहीं जाना है, वो सारी की सारी चीज़ें आपको एक ही जगह पे मिल जाएंगी इसी के अंदर, ठीक है। तो आईसीपी हाउस है किसका, all the regulatory agencies like immigration, दूसरी कंट्री से इस कंट्री में आ रहे हैं, कस्टम्स, बॉर्डर सिक्योरिटी, तो इसके लिए आपको अलग अलग एजेंसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं, वहाँ से अप्रूव नहीं कराना, एक ही जगह पे मिल जाएगा ये, ठीक है, जैसे कि एयरपोर्ट और सी पोर्ट पर होता है। ओके, अब बात करते हैं इसके फंक्शंस क्या है, वर्क क्या है। तो LPAI जो है, LandPortsAuthorityOfIndia, ये प्लान करती है, कंस्ट्रक्ट करती है, मेंटेन करती है किसको, रोड्स को, टर्मिनल्स को, बिल्डिंग्स को, नेशनल हाईवे बनाती है, स्टेट हाईवे और रेलवे, ठीक है, एट आईसीपी, आईसी पर मतलब कि आईसीपी मतलब कि जो बॉर्डर है वहाँ पे, ठीक है, स्टेट हाईवे, नेशनल हाईवे और रोड, रेलवे, ये सभी काम ये करती है, मतलब कि बेसिकली रोड, नेशनल हाईवे वगैरह ये सब बनाने का बाउंड्रीज पर इनका वर्क है। इसके अलावा ये स्टैब्लिश करती है और मेंटेन करती है वेयर हाउसेस को। अब वेयर हाउसेस क्यों बनाती है, ठीक है, ये बनाती है कोई भी चीज़ इंपोर्ट की हमने, कोई गुड्स इंपोर्ट किए तो उसको स्टोरेज करने के लिए, वो उसी टाइम पे पता चले दूसरी जगह पे जा नहीं पा रहा है तो उसको स्टोर करके रखना पड़ेगा, तो उसके लिए वेयर हाउसेस बनाती है। Container depot and cargo complexes for storage and processing of goods with the establishment of hotels, hotels वगैरह बनाती है, रेस्टोरेंट और रेस्टरूम्स, जैसे कि जो लोग आए हैं वो वहाँ पे स्टे कर सकें, ठीक है, एट आईसीपी, आईसीपी पर, ठीक है। तो ये हमने देखी वर्क किसके, LPAI की, ठीक है। इसके अलावा हमने आईसीपी के बारे में पढ़ा पूरा। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो उसको लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you so much, thanks for watching.